हेलो फ्रेंड्स दिस इस मुईत गुपता फ्रोमे स्वेल अपडेट्स और इस वीडियो में हम देखेंगे एक छोटा सा टॉपिक जिसका नाम है लिकुडडिक ट्राप यह आपके एक्जाम में शॉर्ट नोट के फॉर्म में आ जाता है कभी बताईए कि लिकुडडिक ट्राप क्या होता है अब यह लिकुडडिक ट्राप है क्या यह कि cit kis के एकनॉइग्स में पाया जाता है जब जो monetary policy है वो central bank की क्या हो जाती है ineffective हो जाती है इसको एक बार diagram के help से देखते हैं कैसे होगा यह हमारे पास money demand है यह हमारी होती है money supply money supply यह हमारी है money demand यह हमारे interest rate market के निकल कर आए लेट से अब आप money supply बढ़ाते जा रहें उन्क्रीज करते जा रहें एक लेवल आएगा जहां पर आप interest rate कम कर चुके होंगे लेट से आधा परसेंट interest rate दे रहे हैं मार्केट के अंदर अब इस rate पर लोग invest तो कहीं करना ही नहीं चाहेंगे bonds के अंदर उससे better वो क्या feel करेंगे कि हम क्या hold कर लेते हैं cash ही hold कर लेते हैं तो यह जो money demand है इसके बाद से क्या रहेगी बिल्कुल downward sloping नहीं रहेगी यहां से बिल्कुल flat हो रहेगी आपकी कुछ इस तरीके से तो अगर यहां पर आप और जाधा बढ़ाना भी चाहो money supply तो interest rate में effect ही नहीं पड़ेगा तो जब आप money supply बढ़ाते जा रहे हो बढ़ाते जा रहे हो और एक ऐसे situation में पहुँच जाओ कि interest rate उससे नीचे नहीं हो सकते और bond market जो है हमारी bond holders, bond खरीदने के लिए तयार नहीं है because of low interest rates तो हम उस situation को बोलते है liquidity trap, so इस liquidity trap के अंदर monetary policy हमारी बिल्कूल ineffective रहती है, यहां पर सिर्फ एक policy काम करती है जो की government की fiscal policy होती है, so I hope आपको समझ आ गया होगा है छोटा सा topic जिसका नाम था liquidity trap, so thank you for watching this video, मिलते हैं next video के अंदर